हेलो एवर्वन, वेलकम बैक, इस वीडियो में शेयर करूंगी हाउ तो मेक सॉफ्ट कर्ल्स यूजिंग स्ट्रेटनर तो चली शुरू करते हैं बालो को सुलजाने के साथ तो हम लगाएंगे सबसे पहले अपने बालो में एक अच्छा सा सिरम ताकि हमारे बालो के लिए बहुत ज़ादा अच्छे रिजल्स देता है तो अब हम करेंगे अपने बालो में इस तरह से पार्टीशन हमारे आदे से ज़ादा बालो को हमें इस तरह से लेना है और उन्हें उपर की तरफ टाइ कर देना है यूजिंग अ हैर क्लिप अब हम करेंगे अपने बालो को कर्ल यूजिंग स्ट्रेटनर तो मेरे पास है फिलिप्स का है स्ट्रेटनर जो की बहुत ही जादा अमेजिंग है इसे मैंने रखा है मीडियूम टेंपरेचर पर कॉज मेरे बाल थोड़े थिन है अगर आपके बाल थिक है तो आप इसे हाई टेंपरेचर पर रख सकते हैं अदरवाइस मीडियूम टेंपरेचर इस गुड़ टुगो हम अपने बालों से एक स्ट्रेंड लेके उसे सुलजा लेंगे अगर आपके पास कलर है तो उसे आपको इस तरह से स्ल Meg tomorrow करना है फेश से नीचे के तरफ बालों को आगे से पीछे के तरफ राउंड करते हुए 5 सेकिंद होड करकर एक और अगर आप एस ट्रेंड को इस तरह से अपने स्ट्रेंड को स्ट्रेंड में होल्द करें स्ट्रेंड गर dwist को करें एंड थिनियूम स्लायुडेट कि आप देख सकते हैं मैंने अपने स्ट्रेंड को स्ट्रेटनर में से होल्ड किया है उसे स्ट्रेटनर को ट्विस्ट किया है and then sliding it towards the end and boohoo the curl is ready तो बस इसी तरह से हम अपने बालो में स्ट्रेटनर को ट्विस्ट करते हुए और slide करते हुए सारे curls को तयार कर लेंगे so you can see the difference हमारे soft curls जो है वो comparison to normal hair कितने अच्छे दिख रहे है so बस यही process repeat करते हुए मैं अपने सारे बालो को curl कर लेना है straightener में strand को hold करना है twist करना है straightener को and then slide it towards the end so जैसे हमारे नीचे वाले partition के सारे curls ready हो जाते हैं अपने उपर वाले partition को open करेंगे उसे दो parts में divide करेंगे एक side को open ही रखेंगे और दूसरी side को twist करके clip कर देंगे हम इन्हें भी इसी तरह से curl कर लेंगे आप मारे जो already ready curls है उन्हें पीछे की तरफ रख देना ताकि वो mix ना हो जाए फिर इन partition में से एक strand अलग करना है straightener को अच्छे से hold करना है twist करना है and then slide it towards the end अगर आपकी hair length लंबी है तो आपको ये जो sliding वाला process से उसे थोड़ा सा parts में divide करके करना पड़ेगा अगर थोड़ा सा slide किया अगें थोड़ा सा slide किया और इस तरह से आपका curl रेडी होएगा so try this technique and let me know if you like this or not cause मुझे तो बहुत ही मज़ा रहा है ये curls करने में wow so मेरे जो flex है उन्हें में straightener को हलका सा round shape में घुमाते हुए इस तरह से straight कर दूंगी इससे मेरी flex को बहुत अच्छा volume मिल जाता है and yeah here are the curls looking superb and so pretty so आज की hair styling में मैं add करने वाली हूँ crown so उसके लिए बनाएंगे हम एक puff आगे की तरफ के बालों को थोड़ा सा छोड़ते हुए पीछे से हमें एक section लेना है फिर इस section में हम calm करेंगे downward direction में इससे बनेगा हमारे puff के लिए बहुत ही अच्छा सा base so अब इस section को हम इस तरह से hold करेंगे और इससे बनाएंगे एक अच्छा सा puff और उसे clip कर लेंगे using a bobby pin पफ को अच्छे से secure करने के बाद हमारे जो आगे के पाल हमने छोड़े थे उन्हें हम twist करेंगे और twist करके पीछे की तरफ इस तरह से bobby pin से secure कर लेंगे same दूसरी side की साथ भी repeat करेंगे और end में हमारी hairstyle को देंगे finishing look using a crown so try this hairstyle and give yourself a pretty princess look on your own so I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद आया हो तो इससे like करें share करें और subscribe कर मेरे चैनल को मिलेंगे next वीडियो में एक नहीं hairstyle के साथ thanks for watching